हेलो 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 दोस्तों, एक बार फिर कार साथी के अंदर बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज बात हो रही है कि गाड़ी के अंदर ESP क्या होता है, यानी कि Electronic Stability Program, ये होता क्या है, किस लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये वर्क कैसे करता है और एक्सीडेंट की सिचुएशन में आपको कैसे बचाता है, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों इंतजार किस बात का कर रहे हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको ऐसे ही अलग-अलग टेक्निकल वीडियोस देखने हैं, गाड़ियों के फीचर्स जानने हैं, उनके कंपैरिजन्स देखनी है और साथ ही साथ किसी इंडिविजुअल गाड़ी का रिव्यू भी देखना है तो दोस्तों बिल्कुल सही जगह पर आए हुए हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ये सारी चीज़ें आपको इसी चैनल के ऊपर मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ESP यानी कि Electronic Stability Program, कुछ लोग जो है वो इसे Electronic Stability Control ये भी कहते हैं। इसके अलावा कुछ कार कंपनियां जो है वो, अ, व्हीकल डायनामिक कंट्रोल भी इसे नाम देती हैं, व्हीकल स्टेबिलिटी असिस्ट और, अ, इसके अलावा डायनामिक स्टेबिलिटी कंट्रोल, इस तरीके के नाम भी इसको दिए जाते हैं। लेकिन बेसिकली सिस्टम जो है वो सेम ही है। खैर नाम, अ, अलग-अलग कंपनियां जो है वो अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए अलग-अलग नाम देती है खाली। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ये ESP करता क्या है, Electronic Stability Program क्या करता है। तो ये जनरली जब आप शार्प टर्न्स लेते हैं या किसी वेट सरफेस के ऊपर गाड़ी चला रहे हैं या किसी, अ, बर्फ़ वाली जगह पर गाड़ी चला रहे हैं, तब ये चीज़ बहुत ज़्यादा काम में आती है। इसको काम करने के लिए अगर गाड़ी में ट्रैक्शन कंट्रोल है तो ज़्यादा बेहतर बात है, क्योंकि ये, अ, हैंड इन हैंड चलते हैं। तो बेसिकली जब ESP kick in होता है तब ESP क्या देखता है, अगर आपकी गाड़ी का कोई एक व्हील या दो व्हील जो है वो, अ, रोड से ट्रैक्शन छोड़ रहे हैं, उनकी ग्रिप नहीं बन रही है, वो बाकी के टायर्स के मुकाबले ज़्यादा तेज़ी से घूम रहे हैं, तो ये चीज़, अ, Electronic Stability Program जो है वो झट से पकड़ लेता है और अपने आप से ही उन टायरों के ऊपर इंडिविजुअल ब्रेकिंग करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से टायर की स्पीड थोड़ी सी कम हो जाती है और गाड़ी को वहाँ पर, अ, अपना एक ट्रैक्शन गेन करने के लिए थोड़ा सा मौका मिल जाता है। तो ये चीज़ ज़रूर, अ, Electronic Stability Program जो है वो करती है और इसके लिए ट्रैक्शन कंट्रोल का सहारा उसको मिलता है, क्योंकि ट्रैक्शन कंट्रोल में इस तरीके के सेंसर्स लगाए जाते हैं जो कि व्हील के ऊपर कितना ट्रैक्शन मिल रहा है ये सेंस कर लेते हैं। तो ट्रैक्शन कंट्रोल के अंदर के जो सेंसर्स हैं वहाँ से information directly electronic stability program के कंप्यूटर में जाती है और झट से Electronic Stability Program जो है वो एक्शन में आ जाता है। इसके अलावा Electronic Stability Program जो है वो गाड़ी के अंदर इंटरनल जो, अ, क्रैंक शाफ्ट चलते हैं जिससे कि पावर मिलती है व्हील्स को, उसको भी डी एक्सेलरेट कर सकता है कुछ, अ, पलों के लिए, ताकि थोड़ा सा इंजन का भी स्पीड कम हो जाए और गाड़ी झट से यहाँ पर कंट्रोल में आ जाए। अब इसके अंदर जो एबीएस सिस्टम गाड़ी के अंदर लगती है, एंटी ब्रेक लॉक सिस्टम, उसका भी पूरा फीडबैक इस ESP के कंप्यूटर का जाता है। साथ ही साथ आपके स्टीयरिंग का फीडबैक भी जाता है कि गाड़ी किस तरफ स्टीयर हो रही है। मान लीजिए गाड़ी आपने पूरी लेफ्ट को मोड़ रखी है, फिर भी गाड़ी जो है वो सीधी जा रही है, ऐसा अगर सेंसर ने डिटेक्ट कर लिया तो ESP झट से किक इन हो जाता है। तो अब आप कहेंगे कि भैया ये सारे सिग्नल जो है वो ESP तक जाएंगे, फिर ESP उसको डिकोड करेगा, उसके बाद वो ब्रेक अप्लाई करेगा, इसमें तो बहुत वक्त लगेगा। तो जी नहीं दोस्तों, ये ESP जो है वो इंसानों से भी तेज़ होता है। अगर कहीं आप मोड़ रहे हैं गाड़ी और ज़रूरत से ज़्यादा स्पीड पर हैं और झट से आपने मोड़ दिया और थोड़े से भी अगर पीछे के टायर स्किड करें तो ESP को झट से पता चल जाता है और ESP वही के वही आपका स्पीड जो है ऑटोमेटिकली कम कर देता है। यानी कि कोलिजन होने के चांसेस एकदम कम है, गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल होने के चांसेस एकदम कम है। और क्योंकि गाड़ी के अंदर ABS भी लगा हुआ है तो ब्रेक भी लॉक नहीं होंगे, गाड़ी जो है वो बिल्कुल एक मस्त फैशन में स्पीड आराम से कम होगा, आराम से स्टीयर होगी, फिर ESP अपने आप बंद हो जाएगा, गाड़ी आपके कंट्रोल में। तो ये चीज़ जो है वो ESP गाड़ी के साथ करती ही है। ये चीज़ जो है वो आपके इमरजेंसी ब्रेकिंग के अंदर भी बहुत ज़्यादा काम में आती है। जब ESP ये डिटेक्ट कर लेता है कि बहुत इमरजेंसी में पैनिक में ब्रेक किया जा रहा है तो ESP भी किक इन हो जाता है और उसकी तरफ से भी इंजन का स्पीड कम कर देता है, कंट्रोल में ला देता है, जिसकी वजह से गाड़ी जो है वो जल्दी यहाँ पर कंट्रोल में आ जाती है। तो गाड़ी आपकी जो है वो यहाँ पर ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होती है। जनरली सभी गाड़ियों के अंदर जो है वो ट्रैक्शन कंट्रोल जब दिया जाता है तब ESP भी दिया जाता है। कुछ ही गाड़ियां ऐसी हैं जो कि केवल ट्रैक्शन कंट्रोल के साथ आती है या केवल ESP के साथ आती है, क्योंकि जनरली अगर ट्रैक्शन कंट्रोल और ESP दोनों ही है तो ये सेंसर्स एक दूसरे के लिए बड़े अच्छे तरीके से काम करते हैं। तो इसकी वजह से ये चीज़ बहुत ज़्यादा मायने रखती है। इसके ऊपर साइंटिफिक रिसर्च भी हुए थे जिससे ये पता चला टोटल रोड एक्सीडेंट्स में से तकरीबन जिन गाड़ियों के अंदर ESP था 25% उन गाड़ियों के एक्सीडेंट जो है वो फेटल नहीं हुए। अगर एक्सीडेंट हुए भी तो बड़े ही माइनर हुए जो कि बहुत मेजर हो सकते थे। तो इसकी वजह से ये चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 2014 से अगर आप देखें तो यूरोप के अंदर हर एक गाड़ी में ये कंपलसरी कर दिया गया है और आने वाले कुछ सालों में भारत में भी ये ESP, airbag, ABS ये सारी चीज़ें गाड़ियों के अंदर कंपलसरी होने वाली है। फिर आप किसी भी वेरिएंट की, किसी भी कार मैन्युफैक्चरर की गाड़ी क्यों ना ले ले। तो दोस्तों ये है पूरा लेखा जोखा कि आखिर ESP किस तरीके से काम करता है और आपकी जान कैसे बचाता है। तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया है, टेक्निकल लगा है, इससे कुछ नॉलेज आपको मिला है, तो दोस्तों ज़रूर video को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा video को शेयर भी कर दीजिए। और और कौन सी चीज़ों के ऊपर आपको video देखना पसंद होगा ये हमें कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर लिखकर बताइए।